है वाट्ट अपेस विकास है तो कल पोको इंडिया ने ओफिशेली पोको एकस्टू इंडिया में लॉच कर दिया है और यह एक नप बजट डिवाइस है 16-17,000 रुपए इसकी प्राइसिंग है इस प्राइस रेंज मेरे से अब तक का बेस्ट इसस्ट आपको हर एक वो फीचर देखने मिल जाता है जो आप एक स्मार्पोन सर्फेक करते हो आज की स्वीडियो में बड़ी इंटरसन रहें वाली है डिस्प्ले में बात करूँ तो X2 में आपको देखने मिलता है एक 6.67 इंच की IPS LCD डिस्प्ले विद डूल पंचोल कैमरा और इस ना डिस्प्ले में आपको 120 Hz का रिफ्रेश रेट देखने मिलता है जो की प्रोटेक्टेड है विद कॉरियला ग्लास 5 डिस्प्ले में आपको देखने मिलता है एक 6.1 इच की IPS LCD डिस्प्ले विद बढ़ा नॉच इसमें आपको एक 60 Hz का रिफ्रेश रेट देखने मिलता है और इसमें भी आपको ना प्रोटेक्शन मिलती है कॉर्णिंग ग्लास की डिजाइन के बात करूँ तो X2 में आपको देख लगता कुछ बताने की जरूरत है यहां पर क्लियर विनर है Poco X2 चाहे आप बात करो डिस्प्ले में या फिर आप डिजाइन में एक तो आपको ना पोको एक्स्टो में बड़ी डिस्प्ले देखने मिलती है यह रिफ्रेश रेट देखने मिलता है और डिजाइन भी आपको देखने मिलता है 64 Megapixel का Quad Camera पर इसका जो 64 Megapixel है वो बड़ा अच्छा है क्योंकि इसमें आपको देखने मिलता है for the first time Sony IMX 686 Sensor Secondary Camera आपको देखने मिलता है 8 Megapixel का Ultra Wide Angle Camera 3rd sensor है 2 Megapixel का Macro Lens 4th Camera है 2 Megapixel का Depth Sensor Selfie में आपको Dual Selfie देखने मिलता है जो कि है 20 Plus 2 Megapixel पोको F1 में आपको देखने मिलता है 12 Megapixel का Dual Camera जो Primary Lens वो है 12 Megapixel विद अपाचर F1.9 जो Secondary Camera है वो है 5 Megapixel का Depth Sensor विद अपाचर F2.0 आपकी इसमें सिंगर सेल्फी देखने मिलती है जो कि है 20 Megapixel की सेल्फी अगेन यहां पर क्लियर भी नहीं है Poco X2 आपको Poco F1 में भी थोड़ी बड़ी क्वालिटी की आप पिछस देखने मिल जाती है तो आप Poco X2 से आप compare नहीं कर सकते है Poco X2 का Camera लॉट बेटर है compared to Poco F1 So Performance की बात करें तो Poco X2 में आपको देखने मिलता है Snapdragon 730G जो के 8nm पर बेस्ट प्रोसेसर है with Adreno 618 GPU इसपर आपको 6GB RAM है एंड 8GB RAM है वो है UFS 2.1 इसपर आपको Android 10 out of the box देखने मिलेगा based on MiUI 11 इसपर आपको liquid cooling technology भी देखते मिल जाता है जो कि आपको बड़ा ही हल्प करेगा gaming के टाइम अब Poco F1 के बात करें तो इसपर आपको देखने मिलता है Snapdragon 845 प्रोसेसर जो के 10nm पर पर बेस्ट प्रोसेसर है with Adreno 630 GPU इसपर भी आपको 6GB RAM है एंड 8GB RAM वेरियंट देखने मिल जाते है और अब बात करें बाटरी डिपार्टमेंट की तो Poco X2 में आपको बड़ 3.5 mm jack Poco F1 में आपको देखने मिलता है 4000 mAh की बैटरी वित 18W fast charger कोई चार्ज 3.0 जो कि आपको बॉक्स पर एविलेबल है इस पर भी आपको टाइप-C port देखने मिलेगा वित 3.5 mm jack अगेन या बैटरी डिपार्टमेंट में भी पोको एक्सटू बैटर है क्योंकि इस पर आ वह दो आप पैकेज देखो गए तो यहां पर पोको एकस्टू पैटर है पोको एफ बन से यहां पे नपोको एक्सटू का डिस्पलेट डिजाइन कामरा एन बैटरी एन परफॉर्मेंस फिटीक है आपे ना क्लीर विनर है पोको एकस डू मेरे हिसाब से पर अगर आपकी अ पोको F1 शुरू होता है 14999 यानि 15,000 में आपको 6GB RAM और 128GB variant देखने मिल जाएगा तो यह था एक कमपारिशन बिफिन पोको X2 वसेश पोको F1 आई होब कि आपको एक कमपारिशन पसंद आया अगर पसंद आतो लाइक कीजिए इस सेब के और भी वीडियो दिखना चाहते हो तो हमें चाल को ज़रू सब्सक्राइब करने और मैं ते कमें सेक्षन में पताना है कि आपके मन में कोई भी डावट से यह वीडियो के रिगार्डिंग और मैं आपको मिलता हूँ अगले किस एक वीडियो पर